तो ये दोनों फ़ोन आपको पच्चीस हज़ार के नीचे Curved Display देते हैं। एक तो बाईस हज़ार में मिल जाता है Lava Agni 2 और एक मिलता है चौबीस हज़ार रुपये में जो है रियलमी का 10 Pro Plus। दोनों में दो हज़ार रुपये का डिफरेंस है, तो क्या दो हज़ार रुपये लगाने चाहिए या बचा लेनी चाहिए, वही जान लेते हैं इस video में। मेरा नाम है Prabh virk, पहली बार इस चैनल पे हो प्लीज़ सब्सक्राइब करना अगर video अच्छी लगती है। पहले हम बात करते हैं डिज़ाइन की, तो मुझे तो यार डिज़ाइन दोनों का ही काफ़ी अच्छा लगा। रियलमी काफ़ी सिंपल डिज़ाइन लेके आता है, वहीं पर लावा का थोड़ा सा बोल्ड डिज़ाइन है। ऐसा डिज़ाइन है लावा का कि तीन चार फ़ोन पड़े होंगे तो एक आधा बंदा जरूर आपसे पूछेगा कि ये कौन सा फोन है, ऐसा थोड़ा सा डिजाइन लैंग्वेज है लावा का। वैसे एक चीज चेक करोगे वेट इनका, तो रियलमी का फोन 180 ग्राम से भी नीचे रह जाता है, वहीं पे लावा का फोन 205 ग्राम से भी ऊपर पहुंच जाता है। तो हाँ, डिजाइन में आप कोई भी चूज कर सकते हो, लेकिन कंफर्टनेस के अंदर सिंगल हाथ से यूज करने में रियलमी वाला ज्यादा आपको कंफर्टेबल फील होगा। वैसे एक रीजन भी है इसका, क्योंकि यहाँ पे रियलमी पूरा प्लास्टिक से बना हुआ फोन है और लावा में आपको ग्लास बैक मिलता है, इसकी वजह से थोड़ा सा लावा का वजन भारी है। बाकी बिल्ड दोनों की बहुत अच्छी है, काफी सॉलिड फील होता है। जो प्लास्टिक रियलमी में यूज किया है वो भी काफी अच्छा है और जो ग्लास लावा में यूज किया है उसकी भी क्वालिटी अच्छी है। इवन डिस्प्ले पे भी आपको दोनों के प्रोटेक्शन वगैरह मिल जाती है। वैसे एक चीज बता देता हूँ, रियलमी वाले आपको स्क्रीन प्रोटेक्टर लगा के देते हैं, पन्नी सी होती है एक नॉर्मल जिसपे स्क्रैचेस वगैरह नहीं आते। लावा में थोड़ा सा आपको लगाना पड़ेगा क्योंकि लगी लगाई आपको मिलती नहीं। वैसे वाइब्रेशन मोटर की बिल्ड दोनों की काफी अच्छी है, हैप्टिक्स दोनों ही बहुत कमाल के प्रोड्यूस कर रहे हैं, लेकिन हाँ वो आपको पन्नी लगानी पड़ेगी। उसके अलावा बिल्ड में दोनों कंपनीज ने ध्यान दिया है। अब जिस चीज से शुरुआत हुई थी वो थी डिस्प्ले, उसकी बात कर लेते हैं। तो दोनों ही आपको एक पंच होल वाली full H D plus AMOLED display देते हैं, वो है Curved Display. बेजल्स वगैरह चेक करोगे दोनों ने ही काफी अच्छा काम किया है। और जब आप साइड बाय साइड कंटेंट देखते हो तो यहाँ पे कलर प्रोफाइल का थोड़ा सा डिफरेंस है। रियलमी वाला थोड़ा सा ज्यादा एक्यूरेट कलर प्रोड्यूस कर रहा है, वहीं पे लावा थोड़े से कलर बूस्ट कर देता है। जब इन दोनों वीडियोस को आप साइड बाय साइड देख रहे होगे तो आपको जरूर फील होगा कि जो कलर उसमें है वो कलर हल्के से चेंज है लावा के अंदर। लेकिन लावा जो है ना वो भी एक पॉजिटिव लेके आता है। इसमें प्रोसेसर ऐसा यूज किया है जो twenty one sixty P plus H D R में video आसानी से स्मूथली हैंडल करता है। सेम चीज आप रियलमी में करना चाहोगे तो इसकी डिस्प्ले ना अटकने लग जाएगी। बस इतना सा डिफरेंस है इन दोनों में, बाकी सिमिलैरिटी है। दोनों फोन की डिस्प्ले आप आउटडोर में लेके जाते हो तो इतनी ब्राइट है कि आप डायरेक्ट सनलाइट में यूज कर सकते हो। दोनों में आपको वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है तो काफी स्मूथ फील होते हैं यूज करने में। और इवन दोनों में ही आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर मिलता है जो कि हर बार और काफी फास्ट काम कर रहा है। तो सिर्फ कलर एक्यूरेसी के अंदर आपको मेजर डिफरेंस देखने को मिलता है। अगर ये अपडेट से फिक्स करना चाहें तो ये कर सकते हैं और कलर और ज्यादा नेचुरल प्रोड्यूस कर सकते हैं। लेकिन इसके अलावा ऐसा नहीं है कि बाईस हजार के अंदर आपको कोई सस्ती सी Curved Display चिपका दी है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। एक अच्छी क्वालिटी की है, बस कलर थोड़े और एक्यूरेट हो सकते थे। रियलमी की डिस्प्ले फिलहाल जो है ज्यादा कलर एक्यूरेट मिलती है आपको। वैसे साउंड क्वालिटी के अंदर भी रियलमी क्लियर विनर है, क्योंकि लावा में आपको सिंगल स्पीकर मिलता है जो कि बॉटम में है, वहीं पर रियलमी में आपको दो स्पीकर मिलते हैं, एक तो बॉटम में है, एक आपको टॉप पे मिलता है। देखो सिंगल स्पीकर जितना अच्छा हो सकता था लावा वालों ने उतना अच्छा यूज किया, लेकिन रियलमी के जो ड्यूल स्पीकर है थोड़े से ज्यादा बैलेंस्ड फील होते हैं और यहाँ पे आपको थोड़ी सी क्वालिटी भी ज्यादा बेहतर मिलती है। तो साउंड क्वालिटी के अंदर भी रियलमी दो स्पीकर की वजह से ना यहाँ पे विनर हो जाता है। अब सॉफ्टवेयर की बात करते हैं, ये एक इंपॉर्टेंट चीज है। पहले अच्छी बात दोनों में दोनों ही फोन एंड्रॉइड थर्टीन पे चल रहे हैं। यहाँ पे आपको दो मेजर अपडेट मिलेंगे, यानी दोनों ही फोन ना एंड्रॉइड फिफ्टीन तक पहुंचेंगे।
लावा वाला चल रहा है स्टॉक एंड्रॉइड पे, इसकी वजह से यहाँ पे कोई भी एड्स नहीं है और कोई उल्टे सीधे ऐप्स नहीं है जिसे आपको अनइंस्टॉल करना पड़ेगा। लेकिन रियलमी कंप्लीटली इसका अपोजिट है। रियलमी में इतनी ज़्यादा एड्स हैं कि आपको कोई हद नहीं मिलती, जगह जगह पे आपको एड्स मिलती हैं इसमें। और जितने ज़्यादा उल्टे सीधे ऐप्स डाउनलोड करवा सकते हैं ये लोग, ये पूरी ट्राई करते हैं, जगह जगह आपको नोटिफाई वगैरह करते हैं, रिकमेंडेशंस वगैरह देते रहते हैं। तो हाँ, काफ़ी मेहनत कराते हैं। आपको ये video दे देता हूँ डिस्क्रिप्शन में, अगर आपने कोई भी रियलमी का फ़ोन ले लिया ये video को फॉलो कर लेना। इससे क्या होगा कि फ़ोन का आपका सॉफ्टवेयर एकदम क्लीन हो जाएगा, अब कोई भी एड्स नहीं आएंगी। लेकिन ये मेहनत करनी पड़ेगी और लावा में आपको ये मेहनत बिल्कुल नहीं करनी पड़ती। लेकिन अगर आप मेहनत कर लेते हो, क्योंकि लावा के अंदर क्लीननेस के अलावा ना थोड़ा सा इरेगुलर फील हुआ है। जैसे ऐप लॉक देखो, वो पुराने एंड्रॉइड फोन आते थे वैसे यहाँ पे आपको ऐप लॉक मिलता है। इवन कैमरा ऐप भी देखोगे वो पुराने जो एंड्रॉइड फोन आते थे वैसा यहाँ पे मिलता है। इसका सेटिंग पेज भी काफी ज्यादा पुराना फील होता है। वहीं पे रियलमी की पूरी यूआई में एक बार आपने साफ कर लिया तो एक कंसिस्टेंसी आपको मिलेगी। पता नहीं मैंने सही बोला है कि नहीं, लेकिन हर चीज आपको फील होगी कि हाँ भाई इसी सॉफ्टवेयर की है। हर चीज काफी एक जैसी फील होती है। वैसे एक आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देता हूँ जिससे आप रियलमी का डायलर भी इंस्टॉल कर सकते हो। एपीके डाउनलोड कर लेना, इंस्टॉल कर लेना, उसमें आप चुपके से कॉल रिकॉर्डिंग कर पाओगे। लेकिन लावा में आपको गूगल का डायलर मिलता है जिसमें आप चुपके से कॉल रिकॉर्डिंग नहीं कर सकते। तो ये भी एक सॉफ्टवेयर में फायदा हो जाता है रियलमी के अंदर। लेकिन इस चीज में ना लावा की गलती नहीं है, सॉफ्टवेयर बनाने में टाइम जरूर लगता है। कई कंपनीज अभी भी सॉफ्टवेयर अपडेट के थ्रू अपने फोन खराब कर लेती हैं। तो हाँ, सॉफ्टवेयर एक ऐसी चीज है जिसमें जितनी ज्यादा मेहनत करती है कंपनियां उतना ज्यादा ही टाइम लगता है। और अभी कंपनी वापस आई है तो I think थोड़ा सा और दो अपडेट, तीन चार अपडेट आएंगे तो थोड़ी सी कंसिस्टेंसी आपको मिलेगी और थोड़ा और बेहतर हो जाएगा। फिलहाल अगर आप सॉफ्टवेयर में जो है एड्स वगैरह बंद कर लोगे, ब्लोटवेयर अनइंस्टॉल कर लोगे, रियलमी का सॉफ्टवेयर ज़्यादा कंसिस्टेंट है। और अब बात कर लेते हैं परफॉर्मेंस की। तो यहाँ पे लावा के अंदर है नया प्रोसेसर मीडियाटेक का 7050 और वहीं पे रियलमी के अंदर है मीडियाटेक का 1080। पहले आप इनके स्कोर्स देख लो एंड ये चीज एकदम क्लियर है कि यार बहुत ज़्यादा स्कोर क्लोज करते हैं। मतलब क्या इसका परफॉर्मेंस में आपको डिफरेंस फील नहीं होगा। पहले हमने छोटे ऐप्स लॉन्च किए हैं, दोनों ही फोन मेरे पास आठ जीबी रैम वाले हैं, बैकग्राउंड से हमने सब कुछ क्लोज कर दिया है। यूट्यूब लॉन्च किया है, Google photos, messaging app launch किया है, गूगल प्ले स्टोर, ये सारी चीज़ें ना बिल्कुल एग्जैक्टली सेम टाइम पे खुलती हैं। तो नॉर्मल टास्क के अंदर बिल्कुल आपको डिफरेंस फील नहीं होगा, इवन हैवी टास्क के अंदर भी। जैसे हमने सीओडी लॉन्च किया, हल्की सी स्पीड इंक्रीज करते हैं एंड ये दोनों फोन ही एक ही टाइम पे इसे लॉन्च करते हैं। फिर हमने जो है न्यू स्टेट लॉन्च किया, इसमें भी स्पीड इंक्रीज करते हैं एंड ये दोनों फोन एक ही टाइम पे इस गेम को भी लॉन्च करते हैं। इवन ग्राफिक सपोर्ट भी चेक करोगे तो एग्जैक्टली सेम ग्राफिक सपोर्ट मिलेगा। एंड जैसा स्कोर्स में दिख रहा था वैसा ही इन सारे टेस्ट में दिख रहा है कि परफॉर्मेंस एक जैसी है, दोनों फोन बिल्कुल नहीं अटकेंगे, आप कोई भी फोन ले सकते हो परफॉर्मेंस के लिए। वैसे अभी तक आपको ये video भी अच्छी लग रही है तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर कर देना ताकि ये चैनल जल्दी ग्रो हो जाए और ये video भी चल जाए, क्योंकि कैमरे की बात करने जा रहे हैं एंड ये चीज़ इंपॉर्टेंट है। रियलमी में मिलते हैं दो कैमरे, 108 मेगापिक्सल का मेन और 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रावाइड। वहीं पे लावा में भी आपको दो कैमरे मिलते हैं, 50 मेगापिक्सल का मेन और 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रावाइड। पहले हम मेन कैमरा कंपेयर करते हैं 108 वर्सेस 50 मेगापिक्सल।
तो यहाँ पे भी सेम चीज़ है, लावा थोड़े से ना कलर सैचुरेट कर देता है, रियलमी थोड़े से ज़्यादा नेचुरल कलर रखता है और एक्यूरेट कलर रखता है। इवन दोनों की फोटोज पे आप जूम करोगे तो डिटेल्स वगैरह एक जैसी आपको मिलती हैं, बट बड़ा डिफरेंस है पोर्ट्रेट शॉट्स के अंदर। रियलमी के जो पोर्ट्रेट शॉट्स हैं वो बहुत ज़्यादा अच्छे हैं, लावा के पोर्ट्रेट शॉट्स बहुत ज़्यादा खराब है, लाइट काफ़ी ज़्यादा हो जाती है, इसे फिक्स करने की ज़रूरत है। बट एक चीज़ एकदम सेम है दोनों में, वो है रात की फोटोज़, बिल्कुल डिटेल्स नहीं है दोनों में एंड बहुत ही एवरेज काम करते हैं दोनों, ना कलर्स अच्छे हैं ना डिटेल्स अच्छी हैं। तो वैसे तो बता दूं कि मेन कैमरा दोनों का इतना कुछ खास नहीं है, लेकिन रियलमी का दिन में थोड़ा बेहतर काम कर रहा है, स्पेशली पोर्ट्रेट शॉट्स के अंदर तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा काम कर रहा है। अब आठ मेगापिक्सल का जो अल्ट्रा वाइड है, यहाँ पे भी लावा का वही चीज़ है कि हल्के से कलर सैचुरेट और हल्के से कलर बूस्ट कर देता है। रियलमी वाला काफ़ी नेचुरल कलर रखता है। वैसे रात के अंदर अगर आप अल्ट्रा वाइड यूज़ करते हो तो लावा में नाइट मोड में अल्ट्रा वाइड सपोर्ट नहीं है, तो इसकी वजह से बहुत ज़्यादा खराब फोटोज आती हैं एंड इसे आप रात में यूज़ नहीं कर सकते। तो अल्ट्रा वाइड के अंदर भी आपको रियलमी वाला चूज करना है। अब सामने दोनों फोन ही सोलह मेगापिक्सल की सेल्फी लेके आते हैं। दिन के अंदर देखोगे तो यहाँ पे ज्यादा कलर का आपको डिफरेंस फील नहीं होगा एंड यहाँ पे लावा भी अच्छा काम कर रहा है। दोनों में आपको लाइट कंट्रोल कलर्स वगैरह आपको अच्छे मिलते हैं। स्पेशली दोनों की नॉर्मल फोटोज तो अच्छी आ जाती हैं, लेकिन पोर्ट्रेट शॉट्स में वही दिक्कत, लावा वाला बिल्कुल ही ब्लोन आउट कर देता है लाइट को, रियलमी वाला इसे काफी अच्छी तरीके से मेंटेन रखता है। बट यहाँ पे भी वही चीज, रात में दोनों के ये सेल्फी कैमरे आप यूज नहीं कर सकते, ना डिटेल्स अच्छी है ना कलर्स अच्छे हैं, आपको काफी ज्यादा नॉइज मिलती है। फिर भी आप दिन में सेल्फी कैमरा देखोगे तो यहाँ पे भी रियलमी का बेहतर है। बाकी जितनी भी फोटोज मैंने पीछे दिखाई है सारी गूगल ड्राइव पे भी सेव कर दी, आप खुद जाके भी देख सकते हो। अब वीडियो के अंदर दोनों का ही back camera four K thirty F P S video support करता है, दोनों में आपको स्टेबलाइजेशन नहीं मिलती। स्टेबलाइजेशन के लिए आपको फोर के से नीचे आना पड़ता है एंड यहाँ पे आपको स्टेबलाइजेशन अच्छा मिल जाता है। फ्रंट कैमरा दोनों का ही ten eighty P thirty F P S पे वीडियो बनाता है, स्टेबलाइजेशन दोनों में डिसेंट है एंड क्वालिटी भी आपको अच्छी मिलती है। वैसे सारी टेस्टिंग के बाद मैं एक चीज़ जरूर कहना चाहूँगा कि दोनों के कैमरे ना पच्चीस हज़ार के नीचे बेस्ट तो नहीं है। अब नेटवर्क की बात कर लेते हैं तो दोनों फोन फोर जी अच्छी तरीके से सपोर्ट करते हैं, फोर जी प्लस काफ़ी अच्छी तरीके से चल रहा है, दोनों में ही इंपॉर्टेंट फाइव जी बैंड मिलते हैं, फाइव जी भी दोनों में मस्त चल रहा है। सिम स्लॉट भी दोनों में ऐसे दिया है जहाँ पे आप दो सिम लगा सकते हो, एच डी कार्ड का यहाँ पे ऑप्शन नहीं है। और दोनों में ऊपर नीचे आपको माइक मिलते हैं, तो इसकी वजह से कॉल क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है एंड नेटवर्क परफॉर्मेंस दोनों की काफ़ी अच्छी है एंड काफ़ी सिमिलर काम करती है, लेकिन बैटरी के अंदर आपको डिफरेंस मिलता है। यहाँ पे रियलमी लेके आता है पाँच हज़ार एम एच की बैटरी और लावा वाला लेके आता है चार हज़ार सात सौ एम एच की बैटरी। अब क्योंकि दोनों के प्रोसेसर बहुत ज़्यादा सेम है एंड एक जैसा काम करते हैं तो रियलमी की थोड़ी सी बैटरी लाइफ आपको ज़्यादा अच्छी मिलती है, लेकिन चार्जिंग टाइम के अंदर ज़्यादा बड़ा डिफरेंस है। रियलमी वाला जो अस्सी वोट का चार्जर लेके आता है बॉक्स में, वो चालीस मिनट में इसे चार्ज कर देता है, वहीं पे सिक्सटी सिक्स वोट का जो चार्जर है रियलमी में वो एक घंटा पाँच मिनट लगा देता है। तो हाँ, बैटरी लाइफ के अंदर थोड़ा सा आपको डिफरेंस फील होगा, लेकिन चार्जिंग टाइम के अंदर डेफिनेटली ज़्यादा डिफरेंस आपको फील होगा। अब आखिरी में किसको आपको चूज करना चाहिए, तो दोनों के मैंने पॉजिटिव साइड बाय साइड लिख दिया है। रियलमी वाला ज़्यादा कंफर्टेबल डिजाइन लेके आता है, कैमरा यहाँ पे एटलीस्ट लावा से थोड़ा सा अच्छा है, बैटरी लाइफ भी थोड़ी सी अच्छी है और चार्जिंग टाइम काफी ज्यादा अच्छा है। वहीं पे लावा वाला दो पॉजिटिव लेके आता है, जो है ग्लास बैक और बिना एड्स के क्लीन सॉफ्टवेयर। तो डेफिनेटली अगर आप नंबर ऑफ पॉजिटिव देखोगे तो यहाँ पे रियलमी क्लियर विनर है, इसमें लावा की गलती नहीं है। देखो ये बहुत टाइम से फोन बना रहे हैं, सॉफ्टवेयर में एड्स जरूर है, लेकिन सॉफ्टवेयर और ये कैमरा जो है ये बहुत टाइम लेता है चीज़ें ठीक करने में, और ये कंपनी अगर एकदम से कोई नई आती है तो ये टाइम लग जाता है। नथिंग जैसी बड़ी कंपनी को भी बहुत टाइम लग गया, अब जाके भी सॉफ्टवेयर में बग्स रिमूव नहीं हो पाए। तो ये दो चीज़ें जो बहुत ज़्यादा टाइम लगाती हैं एंड लावा को वो टाइम लगाना पड़ेगा। और आप दो हज़ार रुपये लगा के डेफिनेटली रियलमी वाला चूज़ कर सकते हो, इसमें एड्स वगैरह ऑफ कर लेना। लेकिन लावा वाला ना एक ऑफर भी लेके आता है, वैसे तो बाईस हज़ार रुपये का है लेकिन कार्ड वगैरह ऑफर लग जाते हैं इस पर, तो ये बीस हज़ार का भी मिल जाता है। फिर यहाँ पे चार हज़ार का डिफरेंस हो जाता है। जो पॉजिटिव मैंने रियलमी में बताए हैं वो इस चार हज़ार रुपये के डिफरेंस की वजह से इतने ज़्यादा मायने नहीं रखते। और अगर आपको लावा वाला बीस हज़ार के नीचे मिल जाता है, ये बहुत ही एक अच्छा, एक बहुत बैलेंस्ड फ़ोन मिल जाता है जो आप बीस हज़ार के नीचे ले सकते हो। लेकिन सिर्फ दो हज़ार का डिफरेंस में आप रियलमी वाला चूज़ करना। एंड एक चीज़ और बता देता हूँ, Realme 11 Pro Plus भी आ रहा है, तो इन दोनों की जगह उसका भी आप वेट कर सकते हो। होप आप लोग को video पसंद आई हो। बहुत सिंपल रखने की कोशिश करता हूँ, स्ट्रेट टू the point, इधर उधर की बात नहीं। तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल पे करना, लाइक एंड शेयर कर देना अपने दोस्तों यारों के साथ, ताकि ये चैनल जल्दी ग्रो हो जाए। मिलते हैं आप लोग से अगली video में। Thanks for watching and love for all.